अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? I hope के ठीक ठाक होंगे और जो नहीं भी हैं ठीक, चले जल्दी से ठीक हो जाए, फिर आपने मेरी shopping भी देखनी है। <laughs> और यहाँ पर सबसे पहले मैं गई थी IKEA. हमें लगा था कि home बॉक्स जो है वो काफ़ी एक्सपेंसिव है बनिस्बत IKEA के, तो हम इसलिए IKEA चले गए। इससे पहले हम हमेशा home बॉक्स ही जाते थे। तो IKEA में हमें सबसे अच्छी बात ये लगी कि ना यहाँ पर इन्होंने ना किचन मतलब वॉशरूम, बेड एरिया सब बहुत अच्छे से ना डिज़ाइन करके दिखाया हुआ था कि अगर किसी ने छोटा एरिया भी, छोटी जगह को भी डिज़ाइन करना है ना तो वो यहाँ से आइडिया ले सकता है। और यहाँ पर काफ़ी कुछ था और ये जो मिरर था ना इस पर मेरा ना दिल आ गया, मतलब हंड्रेड परसेंट चांसेस थे जो मैं इसे ख़रीद लूँ, मैं ख़रीद लूँगी क्योंकि ये इतना एक्सपेंसिव नहीं था बनिस्बत बाकी चीज़ों के। और मेरी मदर ने कहा कि नहीं अभी रुक जाओ, उसके बाद तुम ले लेना, लेकिन अभी हंड्रेड परसेंट है कि मैंने इसे ले लेना है। तो यहाँ पर इन्होंने हर तरह के मतलब वाइट थीम भी है, ग्रे भी है, ब्लैक भी है, हर तरह की थीम इन्होंने रखी हुई है। और ये I think cushion covers थे, मे बी मैं इन्हें ना चेक कर लेती क्योंकि मुझे घर के कवर्स के लिए चाहिए था, लेकिन बस हम जल्दी जल्दी में इधर देख उधर देख, क्योंकि इतना सामान होता है तो एक चीज़ पर नज़र रहती नहीं। और ये जो वुडन का बेड था ना, मतलब ये सारा मटेरियल इनका बहुत अच्छा था। इसका साइड बेड टेबल थी ये, और ये मुझे पसंद आई थी क्योंकि काफ़ी छोटी थी और मेरे कमरे की जगह के हिसाब से अच्छी थी। तो ये हमने अभी देख रहे थे, ये भी हमें बहुत पसंद आई थी। और ये लैंप जो था ना, ये हमारी आंखों में है, नज़रों में है, लेकिन ये काफ़ी एक्सपेंसिव था। तो देखते हैं मे बी हम बाय कर लें। मिरर और लैंप है हमारी अभी नज़रों में। उसके बाद हम लोग गए थे Ansargalllery, क्योंकि मैं आपको बता रही हूँ ना, हम लोग बहुत ख़वार हो रहे हैं टेबल के कलर की वजह से। तो टेबल का जो कलर ग्रे चाहिए, ग्रे कहीं पे हमें मिल नहीं रहा, तो इतनी ख़वारी हमें हो रही है ना, हमारे सारे काम इस टेबल की वजह से ना बैठे हुए हैं। तो then यहाँ पर मैं जब गई तो मुझे ना ये कुशन्स मिले कार्टून्स वाले, और मेरा दिल तो कर रहा था मैं यहाँ पर इन्हें एक ले लूँ या बाय कर लूँ, लेकिन मुझे मामा से फिर डांट पड़नी थी। उन्होंने मुझे यही कहना था कि तुम अब फिर स्टॉक इकट्ठा करने लगे, क्योंकि पाकिस्तान में मैंने ये काफ़ी I think bye किए थे और मैंने वीडियो में भी दिखाया था, काफ़ी दो बड़े बड़े थे। तो इस वजह से मैंने सिर्फ वीडियो ही बना ली ताकि अपना दिल भर लूँ वीडियो बना कर ही। और मुझे तो खैर बहुत प्यारे लग रहे थे, लेकिन बस मामा की वजह से मैंने लिए नहीं बिल्कुल भी। और इसके बाद ना यहाँ पर इन्होंने जो कर्टेन्स होते हैं ना, पर्दे वगैरह, वो भी थे, मतलब बेड शीट्स भी थी। बहुत बड़ी है Ansargalllery, हमने तो बिल्कुल नहीं देखी क्योंकि हम टाइम ख़त्म हो रहा था, एंड पे गए थे और इनकी ऑफ चल रही थी, I think seventy percent थी। तो।
जब हम गए थे ना तो इनकी ऑफ़ ये लोग मतलब वो उतार रहे थे अपनी ऑफ़ का जो इन्होंने लेबल लगाया हुआ था। और ये मुझे बहुत अच्छा लगा था। मेरे बाद में मैंने अपनी मम्मा से कहा, ये हम ख़रीद लेते तो फिर मम्मा ने कहा, तुम्हें हर गंदी चीज़ अच्छी लगती है। तो फिर ये वैसे हम लोग गए थे कवर्स लेने और ऑफ़ भी था, लेकिन हमारी फैमिली को साइज़ नहीं मिल रहा था तो कवर्स का तो फिर हमने छोड़ दिया। और यहाँ पर ये ह्यूज वैरायटी है मतलब आई थिंक ये कारपेट्स नहीं, कलीन होते हैं या रग्स होते हैं, मुझे इतना आइडिया नहीं है। तो काफ़ी बड़ी वैरायटी थी और ऑफ़ भी था, मैंने प्राइसेस तो किसी के भी चेक नहीं किए। और यहाँ पर हर चीज़ मिलती है मतलब आपको आप देख भी नहीं सकते एक टाइम में सब चीज़ें। और ये रिक्लाइनर मतलब मुझे था कि हम अपने घर में रिक्लाइनर लें, लेकिन रिक्लाइनर बहुत एक्सपेंसिव था हमारे लिए। इतना नहीं होता अब, लेकिन हमें जो हमें पसंद था वो काफ़ी महंगा था। तो इसके बाद मैं तो यही कहूँगी कि मतलब अपनी फैमिली को यही कह रही थी कि कोई भी ब्राउन कलर की ले लो टेबल, लेकिन हम, मुझे पता चल रहा था ब्राउन कलर जो है वो एडजस्ट नहीं हो पाएगा। उसके बाद ये लैम्प की और ये कैंडल्स की इतनी वैरायटी थी, पसंद भी बहुत आ रही थी। और ये जो था ना, ये मतलब मेरा दिल करे मैं सारे ही उठा लूँ, लेकिन उठा नहीं सकती, काफ़ी महंगे होते हैं और चोरी करना बुरी बात होती है। <laughs> तो इस वजह से बस आपको मैं दिखा रही हूँ ताकि आप भी देखें और मैं भी अपना दिल मतलब भर लूँ, पूरा कर लूँ। तो ये जो लास्ट में मतलब कैमल आएगा ना, इस पे तो मेरा दिल आ गया था। मैंने प्राइस भी नहीं देखी कितने की है, क्या है। उसमें जो लाई लाइलैक कलर के साइड पे बने हुए हैं ना, उसके वेट करने वाले वो बहुत प्यारे लग रहे थे। इसके बाद ना ये जो मैंने लास्ट टाइम लिया था ना, ये मैं यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ। और जो Ansargalllery से मैंने shopping की थी वो मैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में दिखा दूँगी। तो यहाँ पर ना ये कुशन्स लिए थे, हम ये पहले ले नहीं रहे थे। ये देखें कितने पतले हैं, मतलब चिप चिपड़ी नहीं होती जो पतली, वो लग रहे थे ये हमें, हम नहीं ले रहे थे। तो फिर बाद में ना हमने सोचा कि अब कितना ख़वार होंगे, ले लेते हैं, तो हमने ले ली बस। और ये जो था ना, ये कुशन के कवर ले लिए, काफ़ी एक्सपेंसिव मिले थे हमें क्योंकि ये वेलवेट टच के थे। और ये हमने ब्लू कलर ना बस इसलिए ले लिया था ताकि ना हमारी जगह पे थोड़ा सा उठाव हो जाए, क्योंकि ग्रे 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 बहुत डल जा रहा था। तो उन्होंने हमें कहा था जब आप ये कुशन्स निकालेंगे पैकिंग से तो ये काफ़ी अच्छे मतलब फ्लफ़ी हो जाएंगे, लेकिन एज सच तो कोई सीन नहीं हुआ। आप देख सकते हैं इन जिस तरह इन्होंने कहा था उतने फ्लफ़ी ये नहीं हुए बिल्कुल भी। और उसी टाइम खोलेंगे तो थोड़े से फ्लफ़ी हो जाएंगे। और ये थोड़ी सी मैंने बस वीडियो बनाई थी। खैर I hope so कि आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।